प्रश्न पाँच, वर्ग की परिमिति ज्ञात करें जबकि उसकी एक भुजा की लंबाई है। तो वर्ग की परिमिति ज्ञात करना है, उसकी एक भुजा की लंबाई दिया हुआ है। तो वर्ग की चारों भुजाओं की लंबाइयाँ बराबर होती है, वर्ग की चारों भुजाओं की लंबाइयाँ बराबर होती है, अतः वर्ग की परिमिति चार गुना एक भुजा की लंबाई। तो वर्ग की परिमिति का सूत्र क्या होता है? चार गुना एक भुजा की लंबाई। प्रश्न पाँच क, वर्ग की भुजा बराबर दिया हुआ है चार सेंटीमीटर। वर्ग की भुजा कितना दिया हुआ है? चार सेंटीमीटर, यानी वर्ग की एक भुजा कितना दिया हुआ है? चार सेंटीमीटर। तो परिमिति तो लिखेंगे परिमिति बराबर, तो वर्ग की भुजा दिया हुआ है तो वर्ग की परिमिति का सूत्र होता है चार गुना भुजा, तो चार गुना चार सेंटीमीटर यानी चार चौक चार चौक सोलह सेंटीमीटर। तो वर्ग की भुजा चार सेंटीमीटर दिया हुआ है तो परिमिति हो जाएगा सोलह सेंटीमीटर। ख, तो ख में दिया हुआ है वर्ग की वर्ग की भुजा बराबर पाँच सेंटीमीटर। वर्ग की भुजा कितना दिया हुआ है? पाँच सेंटीमीटर। तो वर्ग की परिमिति कितना हो जाएगा? तो लिखेंगे परिमिति बराबर होता है चार गुना भुजा। वर्ग की परिमिति का सूत्र होता है चार गुना भुजा, तो चार गुना भुजा कितना है वर्ग की, यानी वर्ग की एक भुजा की लंबाई कितना है? पाँच सेंटीमीटर। तो चार गुना पाँच सेंटीमीटर यानी चार पचे बीस सेंटीमीटर होगा इसका सूत्र। तो वर्ग की भुजा बराबर बीस सेंटीमीटर। ग, तो वर्ग की भुजा कितना दिया हुआ है? छः सेंटीमीटर। वर्ग की भुजा छः सेंटीमीटर, तो परिमिति तो वर्ग की परिमिति बराबर सूत्र होता है चार गुना भुजा। तो चार गुना भुजा कितना है? छः सेंटीमीटर। तो चार गुना छः सेंटीमीटर यानी छः चौक चौबीस सेंटीमीटर होगा वर्ग की परिमिति। घ वर्ग की भुजा, वर्ग की भुजा दिया हुआ है सात सेंटीमीटर। कितना दिया हुआ है? सात सेंटीमीटर। तो वर्ग की परिमिति, तो वर्ग की परिमिति का सूत्र होता है चार गुना भुजा, यानी चार गुना भुजा कितना है? सात सेंटीमीटर। तो सात चौक अट्ठाईस सेंटीमीटर हो जाएगा वर्ग की परिमिति। तो वर्ग की भुजा सात सेंटीमीटर, तो वर्ग की परिमिति बराबर अट्ठाईस सेंटीमीटर। तो जब वर्ग की एक भुजा की लंबाई सात सेंटीमीटर हो तो वर्ग की परिमिति कितना हो जाएगा? अट्ठाईस सेंटीमीटर, क्योंकि वर्ग में चारों भुजा क्या होता है? बराबर। प्रश्न छः, आयत की परिमिति ज्ञात करें जबकि लंबाई आठ सेंटीमीटर तथा चौड़ाई छः सेंटीमीटर। तो आयत की आमने सामने की भुजाएं बराबर होती हैं। आयत की बड़ी भुजा को लंबाई तथा छोटी भुजा को चौड़ाई कहते हैं। ठीक है, तो आयत की परिमिति का सूत्र होता है दो गुना लंबाई जोड़ चौड़ाई। देखिए दो गुना लंबाई जोड़ चौड़ाई, यानी लंबाई और चौड़ाई को जोड़ करके दो से गुना कर देना है, क्योंकि दो बार लंबाई, देखिए दो और दो बार चौड़ाई होता है, यानी आमने सामने की भुजा बराबर होता है, तो लंबाई और चौड़ाई को जोड़ना है और दो से गुना कर देना है। तो प्रश्न छः का आयत की लंबाई, तो लंबाई को संक्षेप में इस तरह से लिख सकते हैं। तो आयत की लंबाई कितना दिया हुआ है? आठ सेंटीमीटर तथा तथा चौड़ाई, तो चौड़ाई को संक्षेप में इस तरह लिख सकते हैं। चौड़ाई दिया हुआ है आयत का छः सेंटीमीटर, तो आयत की लंबाई बराबर आठ सेंटीमीटर तथा चौड़ाई बराबर छः सेंटीमीटर। ठीक है, तो परिमिति, तो आयत की परिमिति बराबर सूत्र क्या होता है? दो गुना दो गुना लंबाई जोड़ चौड़ाई। तो दो गुना लंबाई कितना है? आठ सेंटीमीटर जोड़ चौड़ाई है छः सेंटीमीटर। तो ये दोनों कोष्टक में है, देखिए ये कोष्टक लगा हुआ है तो पहले जोड़ना है, तो इस कोष्टक का मतलब है कि पहले जोड़ना है उसके बाद गुना करना है। तो दो गुना आठ छः कितना होगा? चौदह, जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा? चौदह सेंटीमीटर। तो अब गुना कर देंगे तो चौदह दूनी अट्ठाईस सेंटीमीटर। तो आयत की परिमिति कितना हो जाएगा? अट्ठाईस सेंटीमीटर। आयत की लंबाई दिया हुआ था आठ सेंटीमीटर और चौड़ाई दिया हुआ था छः सेंटीमीटर। तो परिमिति का सूत्र क्या होता है? दो गुना लंबाई जोड़ चौड़ाई। आयत की परिमिति का सूत्र दो गुना लंबाई जोड़ चौड़ाई, यानी लंबाई और चौड़ाई को जोड़ करके दो से गुना कर देना है, क्योंकि दो बार लंबाई और दो बार चौड़ाई आता है आयत में, इसीलिए दो से लंबाई और चौड़ाई को जोड़ करके गुना कर देना है। तो कितना हो गया? अट्ठाईस सेंटीमीटर। ख, आयत की लंबाई कितना दिया हुआ है? दस सेंटीमीटर तथा चौड़ाई आठ सेंटीमीटर। आयत की लंबाई कितना दिया हुआ है? दस सेंटीमीटर और चौड़ाई दिया हुआ है आठ सेंटीमीटर। तो परिमिति तो परिमिति का बराबर होता है, आयत की परिमिति बराबर होता है दो गुना लंबाई जोड़ चौड़ाई, दो गुना लंबाई जोड़ चौड़ाई। तो दो गुना लंबाई कितना है? दस सेंटीमीटर जोड़ चौड़ाई है आठ सेंटीमीटर। तो लंबाई दस सेंटीमीटर और चौड़ाई है आठ सेंटीमीटर, यानी दो गुना दस आठ अठारह सेंटीमीटर। तो दस और आठ पहले जोड़ेंगे लंबाई और चौड़ाई को, तो कितना हो गया? अठारह सेंटीमीटर। अब दो से गुना कर देंगे तो अठारह दूना छत्तीस सेंटीमीटर। तो आयत आयत की लंबाई दस सेंटीमीटर तथा चौड़ाई आठ सेंटीमीटर। तो परिमिति का सूत्र होता है दो गुना लंबाई जोड़ चौड़ाई। तो दो गुना लंबाई कितना है? दस सेंटीमीटर और चौड़ाई आठ सेंटीमीटर। तो पहले जोड़ देंगे लंबाई और चौड़ाई को, क्योंकि कोष्टक में है, तो अठारह सेंटीमीटर गुना दो हो जाएगा, यानी छत्तीस सेंटीमीटर।
तो आयत की परिमिति कितना हो जाएगा? छत्तीस सेंटीमीटर। ग, आयत की लंबाई दिया हुआ है चार सेंटीमीटर तथा आयत की लंबाई चार सेंटीमीटर तथा चौड़ाई तीन सेंटीमीटर, अतः आयत की परिमिति, तो आयत की परिमिति का सूत्र होता है दो गुना दो गुना लंबाई जोड़ चौड़ाई। तो दो गुना लंबाई कितना है? चार सेंटीमीटर और चौड़ाई है तीन सेंटीमीटर। तो दो गुना चार सेंटीमीटर और तीन सेंटीमीटर को जोड़ देंगे तो चार तीन सात सेंटीमीटर, तो सात दूना चौदह सेंटीमीटर इसका परिमिति होगा आयत का। आयत का परिमिति कितना हो जाएगा? चौदह सेंटीमीटर। तो जब लंबाई चार सेंटीमीटर हो और चौड़ाई तीन सेंटीमीटर हो तो आयत की परिमिति कितना हो जाएगा? चौदह सेंटीमीटर। घ में है आयत की लंबाई बराबर बीस सेंटीमीटर तथा चौड़ाई बराबर दस सेंटीमीटर। आयत की लंबाई बीस सेंटीमीटर तथा चौड़ाई दस सेंटीमीटर ये दिया हुआ है। तो परिमिति, तो आयत की परिमिति का सूत्र होता है दो गुना लंबाई जोड़ चौड़ाई। तो दो गुना लंबाई कितना दिया हुआ है? बीस सेंटीमीटर। बीस सेंटीमीटर जोड़ चौड़ाई है दस सेंटीमीटर। तो दो गुना लंबाई है बीस सेंटीमीटर और चौड़ाई है दस सेंटीमीटर। तो पहले जोड़ेंगे क्योंकि कोष्टक में है, तो बीस दस तीस। तो अब गुना करेंगे, तीस दूना साठ। तो आयत की परिमिति कितना आ गया? साठ सेंटीमीटर। तो जब आयत की लंबाई हो बीस सेंटीमीटर और चौड़ाई हो दस सेंटीमीटर तो आयत की परिमिति कितना हो जाएगा? साठ सेंटीमीटर। तो इस तरह से इसको हल कर लेंगे।